मंगलवार को दिल्ली के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देने के बाद अब अरविंद केजरीवाल अपना ये सरकारी बंगला खाली करेंगे। माना जा रहा है कि अगले कुछ हफ्तों में ये सरकारी बंगला जो कि दिल्ली के सिविल लाइंस स्थित सिक्स फ्लैग स्टाफ रोड का ये पता है, इस बंगले को अरविंद केजरीवाल अगले कुछ हफ्तों में खाली करेंगे। संजय सिंह जो आपके वरिष्ठ नेता हैं, उनका ये कहना है कि अगले कुछ हफ्तों में अरविंद केजरीवाल इस बंगले को खाली कर देंगे। और ये भी माना जा रहा है कि दिल्ली में ही, यानी अपनी जो नई दिल्ली की कॉन्स्टिट्यूएंसी है उसके अंतर्गत अरविंद केजरीवाल किसी दूसरे मकान में जा सकते हैं। हालांकि वो एक राष्ट्रीय पार्टी के अध्यक्ष हैं, इस नाते उनको सरकारी बंगला भी मिल सकता है, लेकिन वो सरकारी बंगला लेंगे या नहीं लेंगे अभी ये निश्चित नहीं है। लेकिन अरविंद केजरीवाल ने इतना क्लियर कर दिया है कि वो अब जो मुख्यमंत्री को मिलने वाली सुविधाएं होती हैं वो सभी सुविधाएं छोड़ देंगे और उसके अंतर्गत ये बंगला भी आता है। इस बंगले को लेकर के bjp ने कई सवाल भी उठाए थे। इस बंगले का रेनोवेशन हुआ था, जिसके बाद bjp ने इसे शीश महल की संज्ञा दी थी। तो ये अरविंद केजरीवाल का सिविल लाइंस, दिल्ली के सिविल लाइंस स्थित बंगला है और इस बंगले को अब अरविंद केजरीवाल खाली करेंगे। इस बंगले में अगली मुख्यमंत्री यानी आतिशी अब इस बंगले में आएंगी या नहीं आएंगी ये भी अभी स्पष्ट नहीं है। ये माना जा रहा है कि जो भी मुख्यमंत्री होगा वो इस बंगले में आएगा। आपको बता दें कि दिल्ली में अभी तक कोई आधिकारिक बंगला मुख्यमंत्री के नाम पर नहीं है। जिस बंगले में मुख्यमंत्री रहते हैं उसी बंगले को मुख्यमंत्री आवास कहा जाता है। फिलहाल ये जो रेनोवेशन के बाद ये बंगला तैयार हुआ है, ऐसा माना जा रहा है कि अगला जो मुख्यमंत्री होगा वो इसी बंगले में रहेगा, लेकिन अरविंद केजरीवाल इस बंगले को जल्द ही खाली कर देंगे। कैमरामैन भूपेंद्र के साथ Ravikant, ABP news, Delhi.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.